सुप्रीम कोट ने अपने कहम फैसले में कहा है कि सरकारी विग्यापनों पर केवल परधान मंतरी राश्टरपती और देश के चीफ जस्टिस की ही फोचों लगाई जाए मुखे मंतरी या अन्य नेताओं की तस्वीरों वाले विग्यापन गैर कानूनी माने चाहेंगे व्रेश्वरकील परशान भूशन की गैर सरकारी संगठन कॉमन कॉज की याचिका पर सुनवाई करते हुए सर्वुच अदालत ने यह फैसला सुनाया यह कॉमन कॉज और सेंटर फॉर पब्लिक इंट्रेस्ट लिटिगेशन ने दो जनहित याचिकाएं दायर करींथी सुप्रीम कोर्ट में कि सरकारी विग्यापनों का दुरुपयोग किया जा रहा है और पुलिटिकल पर्सनेलिटीज यानि कि जो सरकार है उसके मंत्रियों की फोटो एं लगाई जा रही है सरकार के पार्टी को प्रोजेक्ट किया जा रहा है और सरकारी पैसा राजनितिक फायदे के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है उस पर आज सुप्रीम कोर्ट ने एक एतिहासिक फैसले में ये बोला है कि सरकारी advertisements जो सरकारी पैसे से issue किये जाते हैं उसमें कोई political personality को project नहीं किया जा सकता ये personality cult को बढ़ावा देता है और अगर कोई भी सरकारी इस्तेहार में अगर किसी भी मंत्री या किसी भी मुख्य मंत्री की photo publish होती है तो वो इसका दुरुपयोग माना जाएगा ये जो उन्होंने इस किसम की ruling दिया है तो मेरे खाल ये तो कुछ थोड़ी नियाय संगत नजर नहीं आ रही है और मुझे तो ऐसा लगता है कि इस मामले में सेंटर गवर्मेंट को दखल देना चाहिए क्योंकि खास तोड़ से एड के मामले में जदी कुछी लोगों तक है इसको सीमित कर दिया जाएगा तो मैं समझती हूँ ये डेमोक्रेसी के लिए साही नहीं है ये बहुत ही मामुली मसला है ऐसे मसलूप पर माननी सुप्रीम कोर्ट क्यों इस तो समय बरबात करता है जहां तक मेरा सवाल है मैं दस साल तक मुख्यमंती रहा एक भी सरकारी विज्यापन में मेरा फोटो नहीं चपा कि अधरिजमंती है अधरिजमंती है और जो भी चीज़ें पाइपलाइन में हैं वो भी एफेक्ट होती है इससे बिकॉस ये नहीं का जा सकता कि हमने पहले से ऐसे कर दिया इसलिए अब आगे से नहीं करेंगे और जज्जमंट आज आई है इस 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 पॉजिशन इन लॉग ख़बरों की दुनिया में आईए हमारे साथ कहीं भी और कभी भी जुड़िये हम मिलेंगे फेस्बुक पर हम दिखेंगे यूट्यूब पर हमें फॉलो कीजिए ट्विटर पर हबरों के साथ बने रहें राद दिन हुआ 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 हुआ